हेलो एब्रीवान गूड मॉर्निंग कैसे आप सब आप सब का मेरे चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है और मैं हूं संगीता और मेरे चैनल का नाम है मनिसाफ हैमली चैनल तो यह सुबह का टाइम है और आज दिन है सटाड़े है तो यह सुबह मैं अभी यह सुबह पहले मैं जब जारु पोच्छा बखेर सब काम कर ली थी बस नहाई नहीं थी तो आज से जो है इनका काम सुरू हो गया है तो यह काम पे जाएंगे इसी वज़े से मैं सुबह-सुबह यह खाना बना रही हूं तो सुबह मैं मिक्स डाल बना रही हूं यह मसूर की डाल अरहर की डाल और काली वाली मसूद की डाल यह चार दाल मिक्स बना री हूं अभी तो इसको पहले में जो लेती हूं तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या हूं क्या बनाओं तो इसी बज़े से में डाली बना देती हूं और दाल और रोटी बनेगी सुबह के टाइम तो मैं दाल को अभी अच्छी तरह से धो लेती हूँ दो तीन बार उसके बार दाल को कूकर में डाल दूँगी तो बस ही अभी मैंने दाल को थो दिया है अब मैं इसको कूकर में डाल के और नमक हल्दी और थोरा सक तेल डाल देती हूं और कूकर को बंद करके चार पांच सीटी लगा लूँगी क्योंकि तड़के वाली दाल बन रही है इसलिए इसमें थोड़ी ज्यादा सीटी लगाना पड़ता है मिक्स दाल है तो कम से कम पांच सीटी लगाने पड़ेगी तो अभी मैं सारे सब्जी काट लेती हूं जो इसमें जो जो तरका लगेग तो बस मैंने अभी ये सारे सब्जी को कट कर लिया है और कूकर में सीटी भी लग गए थी 5-6 सीटी लगा ली थी मैं अच्छी तरह से और अभी कराई में तेल ले ली हूं उसमें जीरा हेंग डाल देती हूं फिर उसमें मिर्ची और लशन डाल दूँगी और लशन को मैं बारी काट के डाल रही हूं क्षे सूखी मिर्ची सूखी नहीं हरी मिर्ची थी तो यह सूख गई तो पर कौई बाद नहीं काम चल जाएगा दॉटज हूं बारी कटावा प्याज भी डाल देती हूं इन सब को अच्छी तरह भून लेती हूं उसके बाद मैं टमाटर डाल देती हूं तो टमाटर को भी अच्छी तरह से भून लूँगी सौप्ट होने तक उसके बाद मैं इसमें नमक और मसाले भी डाल दूँगी तो अबी जो है चुछ सूब्छ का राह था तो अभी जल्जली भी हो रहा था तो एक तरफ मैं आटा भी लगा रही थी और एक तरफ ये मसाले को भी भूल रही थी तो बस यह मैंने इसमें नमक डाल दिया है due मारा टमाटर जो है सॉप्ट हो चुका है अब मैं इसमें मसाले डाल दूंगी तो मसाले में मैं डाल जीओं हल्दी धनिया जीरा पौडर एक चमच और इसमें हां एक चमच चिकन मसाला भी डाल देती हूं तो बस यह सब डाल के और मैं सारा मसाले को भून लूंगी अच्छी तरह से उसके बाद मैं डाल को डाल देती हूं इसमें तो बस अभी मैंने अच्छी तरह से टमाटर और मसाले को भून लिया है और कुकर को भी मैं देख लेती डाल को तो यह भी इसको एक बर मैं कल्ची मार लेती हूं और इसको मिला देती हूं अच्छी तरह से डाल को उसक लग भग 3-4 मिनट तक में गेस पर ही रहने दूँगी और इसके बाद में इसमें धन्या पत्ति डालूँगी तो अभी मैंने डाल दिया है और अभी आप देख सकते हैं यह दाल तो इसको तीन-चार मिनट अभी गेस पर रहने दूँगी और इसके बाद मैं धनिया पत्ते डाल दूँगी तो अभी देख सकते हैं आप मैंने इसमें धनिया पत्ते डाल दिया है और यह जो हमारी दाल है बहुत टेस्टी बनती है तो दाल और रोटी सिंपल सुबह के खाने में तो इसके बाद दाल हमारी बन गई थी मैंने इस चूल कि अभी इनके लिए खाना भी लगाना है और इनके लिए टीपिन भी ले जाएंगे आएंगे नहीं फिर बाद एक वार साझ को आएंगे में बार-बार आना जाना भी इस टाउनहीं रहेगा इसी वजह से टीपिन और खाना मैने लगा दिया इनके लिए तो ये जो है दो पहर का टाइम था तो खाना बगेरा बनाने के बाद मैंने नहा ले थी और सारा काम हो गया था मेरा और ये मैं लगा रही हूँ ये गुडनेस का ये मुलतानी मट्टी पाउडर तो ये मैं अभी इसको खोल लेती हूँ और इसको एक कटोरी में थ दालके और इसको मिक्स कर लेती हूँ और मैं अभी मैं अपने चेहरे को अच्छी तरह से धोली हूँ इसके बाद मैं मुलतानी मट्टी को अपने फेस पे अफले कर लेती हूँ तो सारे और ये परपल.com से आया था मेरे पास वही वाली मुलतानी मिट्टी है तो अभी मैं पूरे चेहरे पे लगा लूँगी इसके बाद मैं 15-20 मिनट के लिए सुखने के लिए छोड़ दूगी तो बस मैंने भी लगा लिया है और ये गर्दन पे लगा लेती हूँ और हाँ जो मैं परपल हॉल जो मैं एक बार बोल रही थी मैंने मंगाया है परपल हॉल का वीडियो बनाया था तब उस टाइम तो मेरे पास बहुत सारे कोमेंट आ रहा था तो उन्होंने कहा था कि मंगवाई है या मिला है फिरी का चीज है तो नहीं डियर ऐसा बात नहीं ह क्या क्या मंगवाना चाहते हैं मंगा सकते हो तो इसी बज़े से मैंने कहा मैंने मंगाया है और यह इसी चीजे मैंने मंगाई थी तो आज मैं यह मुलतानी मिट्टी का यूज कर रही हूं तो अभी 15-20 मिनट बाद मैं छोड़ दी थी उसके बाद मैं फेस को धोली हूं अच् वरा मेक तो पहले में टोनरा अपले करती उसके बाद मेप सी खाल लगा लेती हूं यह वी गुड़ी का खी सीरम है तो यह चुमेल लगाई अभी टोनर सीरम वगे रहे यह मैंने पहले जो आज वी पर पर से समान मंगाया था रहे तो खुदके पैसे से ही मंगा थी इस बार जो है परपल वालों ने भेजा था तो बस यही और बस मैं अभी थोड़ा सा मेक अप कर लेती हूं सिंपल वाला तो सीरम मैंने लगा लिया है उसके बाद यह बीबी क्रीम लगा रही हूं तो यह क्रीम भी खतम हो गई है तो अभी मैंने जो जैसा मेक अप करती हूं रोज का ऐसे मेक अप कर लिया है थोड़ा सा सिंपल और बस अभी मिलती हूं फिर मैं अब सबसे थोड़ी दिर बाद तो अभी जो है मैं बरतन दो के फिर हूँ हूँ और अभी टैन हो गया है चार बज गया है आज दीन में मैं से नहीं पाई और मैं बच्चे उसला दीती पर मैं नहीं सो पाई तो मैं मुलतानी मित्टी लगाकर और मैं फिर कपड़े भी दोली थी और बरतन भी थे बरतन भी मैं दोली हूँ और आज जो है दिनर में मैं बनाओंगी दिनर में मैं सिंपल बनाओंगी ये कुंदरू है ये कुंदरू की भुंजिया और रोटी बनाओंगी तो बस यही मैं बनाओंगी और अभी मैं साम का चाय बनाओंगी और बच्चों के लिए कुछ खाने के लिए भी बनाओंगी और अभी मैं अभी नहीं बनाओंगी दिनर अभी थोड़ी दर बाद बनाओंगी अभी पहले बच्चों के लिए कुछ खाने के लिए बनाओंगी और चाय भी बनाऊंगी और यहां पर जो है मैं बॉय सबर कर रही हूं क्योंकि बाहर से कुछ आवाज आ रही थी इसी वज़े से तो यहां पर मैं बताना चाहती हूं रादी का रियल ब्लोग की रादी का जो है मेरी सिस्टर तो अभी उनका परिवार जो है बहुत मुस्किल और से गुजर रहा है क्योंकि उनका सिस्टर इन लोगा जो बेटा था अंसु आसी का ही एज का था बहुत प्यारा बच्चा था तो अभी वह हम लोग के बीच में नहीं रहा भगवान एक मा के साथ ऐसा क्यों करते हैं तो यह बहुत दुख की बात है और उनका परिवार भ लोग वैसे तो उनका कोई बड़ा विमारी नहीं था बस डॉक्टर नहीं आये और उनका सही से इलाज नहीं हो पाया इसी वज़े से वह हम लोग के बीच में नहीं है और क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था तो राधी का अपने ब्लोग में बताएगी जब उनका ब्लोग तो बस में यही बताना चाहती थी आप सब को और मेरा यह ब्लोग पसंद आये तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बगल में जो बैल आइकन है उसको जरुफ प्रेज किजिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो की न